Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Education Hub and myself Anshul Dhiman. So friends, आज की मेरी इस वीडियो में मैं हमेशा की तरह आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट लेकर आई हूँ। 29 अप्रैल को आपका जो जवाहर नवोदय विद्यालय में एडमिशन के लिए सिक्स क्लास में एडमिशन के लिए आपका जो एग्ज़ाम हुआ है, ये मैं आपका उसका पेपर जो है विद सॉल्यूशन लेकर आई हूँ। इससे आप अपने आंसर्स मैच कर सकते हैं कि कितने मार्क्स आप वहाँ पे जो है ऑब्टेन कर सकते हैं। सो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि अब हम यहाँ पे जो है सभी क्वेश्चन के आंसर जो है डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले आपका जो सेक्शन ए है, जो मानसिक योग्यता परीक्षण, जिसको आप एक तरीके से ना रीजनिंग भी बोल सकते हैं जो होती है हमारी, तो इसमें हमारा है क्वेश्चन है आपके जो इंस्ट्रक्शंस है हमारे क्वेश्चन वन से फोर में प्रत्येक प्रश्न में चार चित्र हैं, चार इमेजेस दी गई थी आपको ही। इनमें जो है चारों में तीन चित्र किसी विधि से एक समान है, जबकि एक अन्य चित्र से भिन्न है। अन्य से भिन्न चित्र का चयन करें, यानी कि आपको अपोजिट वाला बताना है जो मतलब किसी उससे बिल्कुल चेंजेस है। तो देखिए इसमें जो फर्स्ट वाले में था हमारा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या है हमारे में जो है ये, ये जो ब्लैक एंड वाइट के हैं दोनों साइड में लाइंस जो है ड्रॉ की गई है, बट यहाँ पे भी दो लाइन्स है, यहाँ पे भी दो लाइन्स है, बट यहाँ पे एक सिंगल लाइन है। तो इस तरीके से हमारा जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देन ऐसे ही मैं आपको जल्दी से आंसर बताती चलूँगी, आप अपना जो है एग्ज़ाम हुआ जो आपका वो पेपर से आप मैच करते चलिएगा। इसमें सेकंड वाले का हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे जो है रेक्टेंगल शेप्स हैं और ये वाली हमारी जो है सर्कल शेप में हो जाएगा। देन आपका थर्ड वाले का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, फोर्थ वाले का हमारा है ऑप्शन नंबर सी। देन आपके पास यहाँ पे दिया गया है इस वाले में क्वेश्चन नंबर फाइव से एट में जो है आपको जो इमेजेस ये दी गई है इनमें से प्रश्न चित्र के समरूप चित्र को, समरूप यानी कि जो सेम लगता है। सो जैसे कि फिफ्थ का ये बहुत इजी सा है, फिफ्थ का इसके जैसा आपको कौन सा दिख रहा है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हमारा हो जाएगा। देन सिक्स्थ के का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी है हमारा, सेवेंथ वाले का हमारा ऑप्शन नंबर ए है एंड एट्थ का हमारा ऑप्शन सी है। देन ऐसे ही हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन इसमें जो नाइन से ट्वेल्व के आपके हैं, बाएँ से जो है एक प्रश्न चित्र जो आपको इमेज दी गई है, आपको बताना है कि उस क्वेश्चन को मतलब कौन से वाला पार्ट है जो उसको इमेज को कंप्लीट कर सकता है, है ना, पूरा कर सकता है। तो जैसे ये अभी ये नाइन्थ वाला है हमारा, इसमें इसमें अगर आप यहाँ पे जो है इस वाली इमेज को करेंगे तो ये बिल्कुल आपको इस तरीके से यहाँ पे ये इस तरीके से हो जाएगा हमारा। सो ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर होगा। ऐसे ही टेंथ वाले में हमारा जो है ये वाला, अगर आप इस वाले पार्ट को अपने यहाँ पे इस तरीके से इसको शो करेंगे जो है तो ये कंप्लीट करेगा हमारी इस इमेज को। देन हमारा इलेवेंथ वाला है, ये यहाँ पे इस तरीके से करेगा इसको।
फिर आ जाता है हमारा ट्वेल्थ वाला। ट्वेल्थ वाले में भी आपका कुछ इसी तरीके से हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे ये स्टार्टिंग हो रही है हमारी, यहाँ पे जो प्लस का सिंबल दिया गया है, यहाँ पे वन टू थ्री, तो यहाँ पे ऑब्वियसली की बात है यहाँ पे फोर आ जाएगा, तो आप यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर सी वाला हमारा होगा। देन आपका जो पार्ट फोर है, प्रश्न संख्या तेरह से सोलह में बाईं ओर तीन प्रश्न चित्र दर्शाए गए हैं और चौथे चित्र के लिए स्थान छोड़ा गया है। प्रश्न चित्र श्रेणी क्रम है यानी कि सीक्वेंस में है, तो ये आपको सीक्वेंस जो है इसका देखना है, यानी कि क्या कंप्लीट करता है। अब जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे ये भी है आपका, यहाँ पे ये एक डॉट टाइप है, फिर सर्कल है, फिर से डॉट आएगी, तो यहाँ पे फिर से सर्कल आ गया, तो यहाँ पे फिर से डॉट वाला ही तो आएगा सीक्वेंस में, तो इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर है। फिर फोर्टीन्थ वाला है भाई, देखिए इधर एरो गया, फिर हमारा इस साइड में एरो गया, फिर हमारा इस साइड में आया, तो अब हमारा ये वाली इमेज बनेगी, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो गया। देन हमारा फिफ्टींथ में भी ऐसे ही है, अब यहाँ पे ऐसे और फिर ऐसे वाली जो है एक इमेज पूरी होगी, तो ऑप्शन ये वाला बी वाला हो जाएगा। देन सिक्सटीन्थ वाले में भी कुछ इसी तरीके से है, यहाँ पे देखिए इन वाले जो बॉक्सेस है, इन वाले बॉक्सेस को एक एक जो है हमारा इसमें स्क्वायर जो है ना कह सकते हैं कम हो रहा है, तो उस तरीके से देखा जाए तो हमारा ये फोर डॉट वाला आंसर हो जाएगा। देन आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से ट्वेंटी में है, यहाँ पे दो प्रश्न चित्रों के दो सेट दिए गए हैं, दूसरे सेट में एक प्रश्न चित्र है, तो यानी कि अपोजिट इमेज जिसको हम बोल सकते हैं ना कि मतलब कौन बनेगा, जैसे कि तो जैसे कि ये दोनों है भाई। अब इसमें क्या हुआ, इसमें इन्होंने बीच में एक लाइन करी और उसको ऐसे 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 ड्रॉ हुआ है, तो जब हम इस वाले को लेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे इधर वाला पार्ट शो हो जाएगा। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी आ गया। इसी तरीके से हमारा जब इन्होंने यहाँ पे ये दिखाया है तो इधर ये वाला आ गया हमारा। देन नाइनटीन्थ वाला आ जाएगा, इसमें जब इन्होंने इन एरोज़ के अकॉर्डिंग ये वाला सेम लिया है तो इसके अकॉर्डिंग में जो ये होगा अपोजिट वाला सी वाला आंसर हो जाएगा। देन इसी तरीके से ट्वेंटी वाले क्वेश्चन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए। फिर आ जाता है हमारा part six, question number twenty one से ट्वेंटी फोर में प्रश्न चित्र के रूप में ज्यामिति यानी कि जो ज्योमेट्री क्वेश्चंस है ये भी आपको ऐसे ही बताने हैं कौन सा जो है पार्ट को कंप्लीट करेगा। तो जो हमारा ये फर्स्ट है इसमें यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट वाला है, इसमें अगर आपको इसे कंप्लीट करना है तो एक स्क्वायर का जो पीस होगा, अब ये रेक्टेंगल नहीं कर पाएगा, ये ट्रायंगल नहीं होगा और ये वाली शेप भी नहीं होगी, तो हमारा अगर हम स्क्वायर इसमें ऐड करेंगे तो हमारी ये शेप कंप्लीट हो जाएगी। इसी तरीके से अब अगर ये वाली शेप को आप यहाँ पे ऐसे लेके जाएंगे इसको, तो आपकी कंप्लीट कर जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर है। और अगर आपके सभी क्वेश्चंस अच्छे हैं तो guys congratulation in advance. Okay, so अब आपका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो देखिए ट्वेंटी टू का हमने देख लिया, ट्वेंटी थर्ड का हमारा हो जाएगा इस वाले का जो है ये ऑप्शन ए वाला। देन हमारा ट्वेंटी फोर्थ का क्या हो जाएगा, यहाँ पे इस तरीके से जब आप इसको देखेंगे तो ये इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। फिर हमारा आ जाता है जो पार्ट है सेवेंथ वाला, प्रश्न संख्या 25 से 28 में बाईं ओर प्रश्न चित्र दर्शाया गया और दाईं ओर ए बी सी और डी से चिन्ह चार उत्तर चित्र दर्शाए गए हैं। तो इसमें भी आपको एक तरीके से मिरर इमेज वाला पे आंसर करना है। तो अगर ये सेवन है और इसमें एरो इधर जा रहा है, अगर आप यहाँ पे कोई मिरर रखेंगे तो वो कैसे शो होगा, तो वो उल्टा अपोजिट ऐसे ही तो हो जाएगा आपको, है ना। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो गया हमारा। तो ट्वेंटी सिक्स का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सेम। ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ट्वेंटी एट का ऑप्शन नंबर बी। फिर से हमारा आ गया है इसमें किस तरीके से, मतलब अगर हम की कोई आप पेपर लेते हैं उसे इस तरीके से फोल्ड करते हैं, कटिंग करते हैं या फिर जो भी उसमें किस तरीके का डिज़ाइन निकल के आएगा। तो मान लीजिए कि अगर आपने स्क्वायर पेपर लिया, पहले उसको मोड़ दिया, फिर वो कैसा आएगा, वो ट्राइंगल की ऐसी शेप में आ जाएगा। देन फिर आप उसको मोड़ेंगे वो फिर हाफ में हो जाएगा कन्वर्ट। फिर आप उसको कुछ इस तरीके से उन्होंने किया है तो हमारी ये वाली जो ऑप्शन नंबर सी है ये वाली इमेज बन के आएगी। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी में हमारा जो है इसका ऑप्शन नंबर ए आंसर आ जाएगा, थर्टी फर्स्ट का ऑप्शन सी आ जाएगा, थर्टी टू का ऑप्शन सी आ जाएगा। फिर से हमारा जो है इसमें यानी कि ये जो आपको शेप्स दी गई है इससे कौन से वाली जो है शेप बन सकती है, इन शेप को अगर हम जोड़ दे तो, तो थर्टी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन बी, थर्टी फोर का भी ऑप्शन बी और थर्टी फाइव का option A and thirty six का ऑप्शन बी। फिर आ जाएंगे हमारे थर्टी सेवन से फोर्टी में, यानी कि इस इमेज से आपकी कौन सी इमेज कंप्लीट हुई है, तो ये डॉल टाइप अगर आप लेंगे तो इसमें ऑप्शन ए हो जाएगा। थर्टी एट में आप कैसे करेंगे, ये एल का यूज़ जो है इनमें से तो मुझे लगता नहीं है किसी में भी हो पाएगा ये, तो ये इस वाले में ही यूज़ हो रहा है, तो option number B will be the right answer. Thirty nine का कौन सा ऑप्शन ए हो जाएगा, तो फोर्टी का आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। फिर आ जाता है आपका अंक गणित, यानी कि जो हमारा मैथ्स का पोर्शन है इसमें आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं। देखिए सॉल्यूशन तो मैं आपको भी प्रोवाइड नहीं करा रही हूँ, बट हाँ क्योंकि आपको सिर्फ आंसर्स मैच करने हैं मैं आपको आंसर बता देती हूँ। फोर्टी वन का है हमारा, जो संख्या आपको जो है मतलब जो चार या अधिक अंकों की है आठ से भाज्य है, यदि कब होगी वो अंतिम तीन अंक आठ से भाज्य हो तब, ऑप्शन नंबर डी। पाँच सेंटीमीटर को किलोमीटर में लिखते हैं तो कैसे लिखोगे आप, इस तरीके से लिखेंगे उसको। निम्न में कौन सी संख्या तीन चार पाँच तथा छः से विभाज्य है, यानी कि डिविजिबल है, तो ऑप्शन बी यानी कि जो सिक्सटी नंबर होगा वो three four five and six जो है चारों नंबर से डिवाइड हो जाएगा। Four point two three nine को ज़ीरो पॉइंट नाइन से भाग करने पर प्राप्त होता है, तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आएगा फोर पॉइंट सेवेंटी वन। मेरी घड़ी पर समय सात पाँच प्रातः यानी कि seven five A M time हो रहा है, यह पच्चीस मिनट आगे है, सही समय बताइए। तो पच्चीस मिनट आगे है यानी कि आप इसमें से ट्वेंटी फाइव को माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव मिनट्स को माइनस करेंगे तो सिक्स फोर्टी ए एम का हमारा टाइम हो जाएगा। फिर आ जाएंगे आप क्वेश्चन पे, ये वाला क्वेश्चन है, इसका आपका ऑप्शन नंबर डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। फिर हमारा ये वाला क्वेश्चन है, 1250 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी दो मिनट में एक किलोमीटर की दूरी तय करती है, तो ये रेलगाड़ी दूसरी खड़ी रेलगाड़ी को चार मिनट मिनट में पार कर लेती है। खड़ी रेलगाड़ी की लंबाई जो होगी 500 मीटर हो जाएगी। फिर आपका ये क्वेश्चन आ गया, इसका ऑप्शन नंबर बी है। फिर आपका फोर्टी नाइन्थ वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा one hundred five and fifty वाले क्वेश्चन का ट्वेल्व परसेंट। एक वस्तु के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अंतर 240 है, रुपए है। यदि लाभ 20 परसेंट है तो विक्रय मूल्य बताइए, तो इसका हो जाएगा एक हज़ार चार सौ चालीस रुपीज़ विक्रय मूल्य। फिर 52 का है one upon three, fifty three का फिफ्टीन थाउजेंड आंसर हो जाएगा। फिर 54 का एट हंड्रेड रुपीज़ और 55 का फोर मिनट्स। फिर है हमारा 56 का five thousand five hundred fifty five, fifty seven का five thousand six hundred sixty one and fifty eight का एट अपॉन फिफ्टीन हमारा आंसर है। फिफ्टी नाइन का टू की पावर टू इंटू थ्री की power ten two into five, sixty का ट्वेंटी फाइव। देन आपका आ जाता है भाषा परीक्षण। इस खंड में चार अनुच्छेद है, प्रत्येक अनुच्छेद पर पांच प्रश्न दिए गए हैं इसमें से, और सावधानी से इसको बहुत अच्छे से पढ़े और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। प्रत्येक प्रश्न के लिए चार संभावित उत्तर है, जिसका क्रम संख्या ए बी सी डी है। इनमें केवल एक उत्तर सही है, सही उत्तर चुनना है आपको, अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर में देना है। तो जब आप इस पैराग्राफ को अच्छे से रीड कर लीजिए, करा होगा आपने, तो इसका आंसर क्या था, हम डैश तरह का काम करते करते उब जाते हैं, समान तरह का, यानी कि एक जैसा काम अगर करते हैं हमें थोड़ा चेंज करता रहना चाहिए ना। फिर है कुछ मनोरंजन करने के बाद हम अपना काम डैश कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, पुनः आरंभ, यानी कि हम थोड़ा, जैसे मान लीजिए आप स्टडी कर रहे हैं, बीच में आप अपना खेलना थोड़ा स्टार्ट कर सकते हैं, तो दोबारा आप स्टडी कर लोगे। हंसने से हमें डैश दूर करने में मदद मिलती है, क्या होता है, अवांछित तनाव, जो हमारी तनाव में आ जाते हैं, जो हम पुनः आरंभ का अर्थ डैश है, यानी कि फिर से शुरू करना, स्टार्ट अगेन। क्षमता, क्षमता का अपोजिट बताना है अक्षमता, है ना। फिर आपका ये वाला पैराग्राफ था, इसमें अनुच्छेद जो था इसके आंसर है बाहरी रूप रंग प्राय है, कैसा होता है, धोखा देते हैं। एक ही नज़र में क्या जानना कठिन है, किसी के सद्गुण, यानी कि किसी के अच्छी बुराई के बारे में हम नहीं जान सकते। अधिकतर हम किसी व्यक्ति के डैश से आकर्षित हो जाते हैं, किससे, बाहर, यानी कि उसका आउटसाइड, मतलब इनसाइड से हमें पता नहीं चलता किसी इंसान का नेचर कैसा है, बस बाहर से ही अट्रैक्ट हो जाते हैं। आकर्षक डैश का पर्यायवाची नहीं है, तो असुंदर। वास्तविक शब्द डैश है, क्या है, विशेषण है। फिर यहाँ पे भी ऐसे ही दिए गए हैं, तो इसका है लाल बहादुर शास्त्री भारत के डैश प्रधानमंत्री थे, तो द्वितीय थे। उन्होंने अपने जीवन में अनेक बाधाओं डैश संघर्ष किया, के विरुद्ध संघर्ष किया, वह डैश नेता बन गए, जन नेता बन गए, क्रिया का भूतकाल है।
पूरा करना डैश का पर्यायवाची है। किसका पर्यायवाची है? पूरा करना यानी कि संपन्न करना, किसी काम को कंप्लीट करना। फिर आ जाता है हमारा ये वाले का, ज्वालामुखी के बारे में क्या क्या सही नहीं है, तो यह बड़ी जंगली आग सा होता है, ये इसका सही हो जाएगा। जब किसी ज्वालामुखी का विस्फोट होता है तो उसे डैश कहा जाता है, क्या कहते हैं? सक्रिय कहा जाता है। पहाड़ से नीचे बहने वाली लावा डैश अवस्था में होती है, कैसी? द्रव यानी कि लिक्विड अवस्था में होती है। शांत का यहाँ विलोम है, शांत का जो विलोम उल्टा क्या हो जाएगा? सक्रिय हो जाएगा। अनुच्छेद में प्रयुक्त सहित का अर्थ है क्या है? के साथ, सहित यानी कि विद के साथ। सो गाइज ये थे हमारे सॉल्यूशंस। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है so guys please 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 hit the like button. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए और आपको कोई और कंटेंट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर दीजिए। Good luck for your result. आज के लिए इतना ही। Thank you so much.